हेलो बच्चों, आज हमारा नया चैप्टर है थ्री Questions, जिसके क्वेश्चन आंसर्स मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। इस चैप्टर के बारे में आज हम पढ़ेंगे। ये चैप्टर एक्चुअली एक किंग की कहानी है जो जानना चाहता है तीन सवालों के जवाब। वो सवाल है कि what is the right time to begin something, कोई भी काम करने का सही समय कौन सा होता है। Which people should be should he listen to, वो कौन सा कौन से लोग हैं जिसके बा जिनकी बातें सुनकर उसे कोई काम शुरू करना चाहिए। और what is the most important thing for him to do, और वो कौन सा काम है जो सबसे ज़रूरी है उसके लिए करने के लिए। तो ये सब चीज़ें जानकर उसे ऐसा लगता है कि अगर उसे इन सवालों के जवाब पता होंगे तो वो सबसे ज़्यादा मतलब ताकतवर हो जाएगा और उसे हर चीज़ के बारे में पता चल जाएगा। तो उसने क्या किया कि उसने अपनी किंगडम में बहुत सारी जगहों पर बहुत सारे लोगों को ये बताया कि अगर जो भी उसे इन सवालों के जवाब बताएगा, इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर्स देगा, वो उनको बहुत सारे इनाम देगा। तो बहुत सारे वाइज मैन जो थे उसके किंगडम के, वो उसके पास आए। तो बहुत सारे लोगों ने उसे बहुत कुछ बताया, जैसे कि किसी ने कहा टाइम टेबल बनाओ, उसको फॉलो करो, अ, किसी ने कहा कि प्रॉपर टाइम पे हर काम करो, किसी ने कहा कि कोई भी काम कर एडवांस में करना इम्पॉसिबल है, तो उसको किंग को हर चीज़ काम करने से पहले उसे बता देना चाहिए। और ये भी कहा कि ऑलवेज you know जो भी ज़रूरी काम है उसे उसी टाइम कर देना चाहिए। तो जबकि किंग को बताए बताने के लिए लोगों के पास बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत सारे चीज़ें थी, लेकिन किंग को किसी के भी सवालों के जवाब से सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा था। तभी उसको किसी ने बताया कि एक हर्मिट रहता है एक जंगल में, यानी कि एक आदमी जो आइसोलेशन में रहता है, अकेले रहता है जंगल में खुदा की बंदगी करने के लिए, उसे हर्मिट बोलते हैं। तो वो उसने सोचा कि मैं उस हर्मिट के पास जाऊँ, लेकिन हर्मिट जो है वो सिर्फ आम लोगों की ही बातें सुनता था, वो किसी भी राजा महाराजा की बात नहीं सुनता था। तो वो गया हर्मिट के पास उसकी बात सुनने के लिए। तो लेकिन हर्मिट ने जो था वो उसने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। तो उसने क्या किया, राजा एक डिस्गाइज में गया। डिस्गाइज इन द सेंस कि उसने अपने आप को राजा की तरह नहीं, एक आम आदमी की तरह गया, बिल्कुल किसी गार्ड वगैरह के बगैर गया और वहां पे गया उसके पास उसकी हेल्प लेने के लिए। उस टाइम हर्मिट जो था वो एक गड्ढा खोद रहा था। तो उसने राजा ने उसको सलाम किया, उसको।